एक धर्ण से मैं दूसरे धर्ण में जा रहा हूं जो आजादी मुझे भारत का संविधान देता है तो आप जब एक धर्ण से दूसरे धर्ण में जाते हैं तो पिछले धर्ण की बातों को नहीं मानते हैं और एक नहीं धर्ण को मानते हैं जो आपको अच्छा लगता है यह आ आपी प्रियुकु खिल्ण से घ्कुस्टा के इस अबलगौंध चुछ टोट इंग्या लोगश्टा टॉच्छि विश्चिस्टा। that why this happened but I think that this event also underlines that our democracy has evolved in a way it should have been and there are some uncharted territories some spaces where ideally according to constitution we should have gone but when we go there as if there is some dynamite is there with plots you can't go to those territories though it is there in constitution in law books you can convert you can change your religion you can have your faith you can you have right to do so many things but in practice in practice in real life there is a problem and and going there because you know somebody can be jana it didn't you do it I know it the question that we have a lot of psychiatry Joachim आप एक्ष़ली पैर रखते हैं तब पता चलता है कि आपके नीचे से कुछ फूट गया बंपत गया है वरना क्या यह घटना क्या है कि मैं एक धर्म में हूं एक धर्म से मैं दूसरे धर्म में जा रहा हूं जो आजादी मुझे भारत का संविधान देता है जो आपको जो एक सिंपल प्रोशच दुन्या की जाज़ा लो करती है तो आप जब एक द्धर्म से दुसरे धर्म में जाते हैं तो फिछले धर्म की बातों को नहीं मानते हैं और एक नहीं को मानते है जो आपको अच्छा लगता या कि चौई में तो बावा सहाफ जिस समय वाइं भी हैं था पूस्वाइं से दिद्धिश्म की तरफ जब जा रहे हैं तो पीछे मुझे क्या-क्या नहीं करना है और दोरे बाड़ सपते हैं कि मैं पिछे यह यह कर रहा था यह नहीं करूंगा और अब क्या क्या करूंगा तब यह मेरे छाल से आप सवनों को मालूम होगा इसमें ऐसा कोई आश्मान फटने जैसी बात नहीं है एक अगर हिंदुधर में जाएगा तो बोलेगा कि मैं पीछे यह मान र के लोगों के लिए तो बहुत नैचुरल है कि जिस धर्म ने उन्हें इतनी ज्यादा पीड़ा दी इतनी तकलिफ हैं दी जिसकी कि आप विश्ची धिहास में कोई तुलना नहीं है वहां से निकलकर अगर कोई लिब्रेट होता है मुप्ति के रास्ते पर चलता है तो इसको लेकर जादा एजिटेटेड होने की जरूत नहीं है लेकिन ऐसी घटनाएं बता रही है कि भारत का जो डोमिनेंट जो प्रुभावसाली डिस्पोर्स है वो इस तरह की बात को नहीं करने दे रहा है तो हमें लग वक्तिय लोगतंत्र का वो हिस्सा क्लेम करेंगे जो कावज पर है और जमीन पर नहीं है एक्चुली वह अधिकार हमें मिला हुआ है लेकिन जब हम उसके एक्सरसाइज करने जा रहे हैं तो आप देख रहे हैं कितना हंगामा बुरा है तो यह अगर इस लड़ाई कम हथ इस इससे आजादी का एक पूरा दाइरा खुलेगा तो मैं इसको बहुत कंभीरता से इस मामले को हम सब लोग आप सब लोग की भी नजर है क्या हो रहा है क्योंकि यह अपने आप में कितनी चिंता की बात है कि एक प्रक्ति जिस पर अभी तक है फाया दर्ज नहीं हुई है वह पॉलिटिकल सिच्वेशन में दबाव अगरे क्या रहा होगा किसी को नहीं मालों अंदर कि अंदर कथा हैं अंदर को नहीं पता होती है जानने की जरूत भी नहीं है लेकिन अल्टिमेट रिजल्ट यह है कि उनको मंत्री नहीं रहने की स्थिति आई तो आप शिर्फ बाइ दूने चापए हो और है हिंदी में एक चालिस में की पुरीगाज की लग जो यहां का प्रभावशाली धर्म और उससे जुड़ा हुआ जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर वो इसको अभी अलाव नहीं कर रहा है तो हम लोग अगर इस लड़ाई में थोड़ा सा व्यागे बढ़ते हैं तो यह लाकपलों की जिंदगी पर अच्छली इंपक्ट करेगा और देश जार की घ्रीड में वह वाइस प्रितिक्याइं बोली जा रही है यह मतलब कम से कम 25 साल से तो मैं भी आपजर्वेशन कर रहा हूं कि देश दुन्या में क्या हो रहा है यह पहली बार हुआ है मुझे लगता है कि पर और यह एक दूसरा मौका है जो फिर से बाइस प्र प्रिशन को घरा पर को नहीं बता रहे थे अब बताना शुरू हो रहा है और मैं मुझे नहीं मालूम कि राजनीत में अगला कदम कौन क्या लेगा उसमें हम सला देने के लिए भी सक्षम नहीं क्योंकि राजनीता इस मामड़े में बहुत सबसे सही अपने लिए सोच पाते लेकिन हमारी पूरी तरह से मंगल काम नाय रहेंगी अभी तक मैं को जीने इतना कर दिया वही अपने आपमें इतना भारी है इतना पर एतिहास है इसके बाद अगर कुछ भी न करें तो भी मुझे लगता है कि उन्होंने के दिहासी काम कर गया